हेलो प्यारे बच्चों, मैं चंद्र सिंह आप सभी का इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, आज हम हल करेंगे कक्षा तीन के गणित विषय की व्हाट्सएप क्विज जो आज ही जारी हुई है, यानी पच्चीस सितंबर को जारी हुई है। एक अक्टूबर तक आप इसे ऑनलाइन या ऑफलाइन हल कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, इस व्हाट्सएप क्विज को सावधानी पूर्वक पढ़ना है क्योंकि ये प्रश्न आगे आपके दूसरे टेस्ट में आ सकते हैं। पीछे भी पहले टेस्ट में भी व्हाट्सएप क्विज से प्रश्न आए थे। तो प्यारे बच्चों, अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए तथा घंटे का निशान भी दबा दीजिए ताकि आपको सूचना मिलती रहे। और और जो भी आपका भाई है, बहन है, साथी है जो कक्षा तीसरी में पढ़ते हैं, उनको भी ये व्हाट्सएप के माध्यम से भेज दो। तो शुरू करते हैं अपने। ये लो, पहला प्रश्न आ गया। हालांकि इसमें यहाँ पर प्रश्न नहीं है, प्रश्न नीचे दिया गया है, इसको हम पढ़ेंगे। पहले ये चीज़ देख लो आप, ये चेरी है, ये सेब है, ये नाशपाती, ये टमाटर है। प्रश्न क्या है देखिए नीचे, कौन सा फल बाईं ओर से तीसरा है? कौन सा फल बाईं ओर से तीसरा है? अब जैसे ये पेज है, मान लो आपका, ये क्या है, पेज है, ठीक है। इस पेज का ये वाला भाग तो बायां होता है और इधर वाला भाग दायां। तो हम बाएं से दाएं की तरफ चलते हैं और या फिर दाएं से बाएं की तरफ चलते हैं। तो इधर वाला भाग बायां है और इधर वाला भाग दायां है। तो ये कहा गया कौन सा फल बाईं ओर से तीसरा है, यानी इधर से, जैसे चार फल है, एक दो तीन चार, कौन सा फल बाईं ओर से तीसरा है? तो एक दो तीन, यहां पर तीन नंबर पर देखते हैं कौन सा फल है। ये लो तीन नंबर पर देखो, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर पर, तीन नंबर पर आपका क्या उत्तर है, नाशपाती। तो अब देखिए नाशपाती कहां पर है, ये रहा आपका। कौन सा फल बाईं ओर से तीसरा है, नाशपाती। कौन सा फल बाईं ओर से तीसरा है, नाशपाती, यानी दूसरा ऑप्शन है आपके पहले प्रश्न का उत्तर। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सावधानी पूर्वक आपको ये प्रश्न हल करना है। देखो तीन चित्र दिए हुए हैं, तीन चित्र आपको दिए हुए हैं और इसमें पंक्ति में बाएं से दूसरे स्थान पर कौन है, बाएं से दूसरे स्थान पर कौन है, बाएं से पंक्ति में बाएं से दूसरे स्थान पर कौन है। अब देखो अपने प्रश्न देखते क्या है। तीन लड़कियां एक पंक्ति में खड़ी है, अनु रानी के दाईं ओर और मोना रानी के बाईं ओर है।
पंक्ति में बाएं से दूसरे स्थान पर कौन है? तीन लड़कियां एक पंक्ति में खड़ी है, अनु रानी के दाईं ओर और मोना रानी के बाईं ओर है। देखो अनु रानी के दाईं ओर, ये मान लो आप रानी मान लो, तो अनु रानी के दाईं तरफ, तो दाईं वाला भाग इधर हो गया, तो ये तो हो गई आपकी अनु। कौन हो गई? अनु। ये रानी है। और क्या कहा गया? मोना रानी के बाईं ओर, तो इसका बायां भाग इधर है, तो इधर आपकी मोना हो गई। कौन सी हो गई? मोना। अब क्या कहा गया है? पंक्ति में बाएं से दूसरे स्थान पर कौन है? ये वाला भाग बायां है, इसके दूसरे स्थान पर कौन हो गई? आपकी रानी हो गई। कौन कौन हो गई? रानी। और पंक्ति में बाएं से दूसरे स्थान पर कौन है? ये आपकी रानी है। तो अब देखिए रानी कौन से उत्तर में है? दो नंबर उत्तर में है रानी। पंक्ति के बाएं से दूसरे स्थान पर कौन है? रानी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों अगले प्रश्न की ओर। ये लो बच्चों आपके सामने कुछ खिलौने आए हैं, आप इन खिलौनों को बढ़िया ढंग से देख सकते हैं। कुत्ता, छतरी वगैरह है, बतख है, इस प्रकार से आपके बहुत सारे चित्र यहाँ पर दिए गए हैं। अब ये ध्यान रखना है आपको, इधर से गिनोगे तो ये तो बायां भाग है, कौन सा भाग है? बायां, और इधर वाला दायां भाग। यदि बाएं से पूछा जाता है तो इधर से गिनना शुरू, और दाएं से पूछा जाता है तो इधर से गिनना शुरू करोगे। गोले के अंदर दिखाया गया खिलौना, गोले के अंदर दिखाया गया खिलौना बाईं ओर से स्थान पर है। गोले के अंदर दिखाया गया खिलौना बाईं ओर से स्थान पर है। अब देखो गोले के अंदर कौन सा खिलौना दिखाया गया है, जो बाईं ओर से है। स्थान कौन सा देखना, बाईं ओर से। गोले के अंदर कौन सा खिलौना, ये लो गोले में खिलौना कौन सा है, और तो खुले हैं सारे के सारे, परंतु ये जो खिलौना है ये खिलौना आपका गोले के अंदर बंद है। तो ये बाईं ओर से कितने स्थान पर हो गया भी, ये पहला है, ये दूसरा है और ये तीसरा हो गया। कौन से स्थान पर हो गया? तीसरे स्थान पर। अब चलते हैं, गोले के अंदर दिखाया गया खिलौना बाईं ओर से स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर। तो यहाँ रिक्त स्थान में क्या आ जाएगा? तीसरे स्थान पर। ठीक है, ये आपका उत्तर है बच्चों। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये लो बच्चों आपके सामने गेंद आ गई। क्या आ गई आपके सामने? गेंद आ गई। ये बहुत सारी गेंदें हैं, आप इनको सावधानी से देख सकते हैं। ये लो आपके सामने गेंदें हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और छः बारह और छः अठारह गेंदें। अब देखो क्या कहा गया है, चित्र में तीन गेंदों के कितने समूह दिखाए गए हैं। चित्र में तीन गेंदों के कितने समूह दिखाए गए हैं। तीन गेंदों के समूह देखने, तो अपने समूह इस प्रकार से है। ये देखो प्रत्येक समूह है, यानी ये देखो लाइन है ना बाहर, तीन का समूह हो गया, तो एक समूह है, दो समूह है, तीन समूह है, चार समूह है और पांच और एक नीचे और है। ये देखो छह समूह हो गए। तीन तीन के है ना समूह है, एक दो तीन चार पांच और छह समूह हो गए आपके। कितने समूह हो गए? छह समूह हो गए। अब आप देखिए प्रश्न का है आपका, चित्र में तीन गेंदों के कितने समूह? छह समूह। तो आपका दूसरा उत्तर है। कौन सा उत्तर है आपका? दूसरा उत्तर है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहां पर देखो आपके सामने दो समूह दिए गए हैं। कितने समूह दिए गए हैं? दो समूह दिए गए हैं। अब यहां पर देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार और चार आठ हो गए। चलो अपने देखते हैं किस प्रकार से प्रश्न। दिए गए चित्र में गेंदों के कितने जोड़े दिखाए गए हैं? कितने जोड़े? तो चार इस तरफ थे, देखो यानी चार जोड़े तो ये रहे और चार जोड़े ये, दो गेंदों का एक जोड़ा होता है। अब देखो दिए गए चित्र में कितने जोड़े, चार और चार आठ हो गए। तो आपका पहला ही उत्तर है। कौन सा उत्तर है आपका? पहला ही उत्तर है। कितने जोड़े थे? आठ जोड़े थे। तो आपका पहला उत्तर हो गया। ठीक है, आगे देखो अगले प्रश्न की ओर। यहां पर कुछ जुराब के जोड़े दिए हुए हैं, जुराब के जोड़े, मोजे जिसे अपने कह सकते हैं। भी कितने जोड़े हैं? एक दो तीन, एक दो तीन, वैसे छह हो गए और समूह के अंदर दो सम, तीन तीन का दो समूह बन रहा है। ठीक है, अब आगे पढ़ते हैं अपने क्या प्रश्न है। चित्र में कितने जोड़े मोजे दिखाए गए हैं? कितने जोड़े मोजे दिखाए गए हैं? भी टोटल पूछा गया तो छह जोड़े। ठीक है, तीन नीचे और तीन ऊपर, कितने हो गए थे? छह जोड़े हो गए थे। तो आपका तीसरा उत्तर है इसका। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखो क्या है आपका। ये लो बच्चों आपके सामने आ गए पुष्प, फूल आ गए हैं। और फूल भी कौन से हैं? गुलाब के फूल हैं। अब देखो इसमें पहले काउंट कर लो, ऐसे तो एक दो तीन गमले हो गए और है कितने? एक दो तीन चार पाँच, इसमें कितने? एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। टोटल फूल देखे तो पंद्रह है और गमले कितने? तीन है। अब देखो प्रश्न क्या है, कुल कितने गुलाब है, समूह में गिनती करके उत्तर ज्ञात कीजिए। तो कुल कितने हुए थे? पंद्रह हुए थे। कितने हुए थे? पंद्रह। तो आपका पहला उत्तर हो गया। अब देखो अगला प्रश्न क्या है आपका, ये जूतों की जोड़ियां हैं बच्चों, जूतों की जोड़ियां हैं। तो देखो कितनी जोड़ी जूते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। अब नीचे देखो प्रश्न क्या पूछ रहा है, दिए गए चित्र में ग्यारह जोड़ी जूते हैं, बिल्कुल हाँ सही है, तो आप पहला उत्तर कर दीजिए हाँ। तो इस प्रकार से आपकी व्हाट्सएप क्विज है प्यारे बच्चों कंप्लीट हुई। आपने वीडियो को अंत देख देखा, इसके लिए आपको धन्यवाद। और हिंदी विषय की आपकी व्हाट्सएप क्विज है वो भी अपलोड कर दी गई है, देख सकते हैं सभी कक्षाओं की सभी व्हाट्सएप क्विज को अपलोड कर दिया गया है या कर दिया जाएगा, तो आप सावधानी पूर्वक इन्हें देख सकते हैं। तो प्यारे बच्चों अगली क्विज में मिलेंगे, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबा दीजिए। अगली क्विज में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।